आज के इस वीडियो में बात करेंगे DELHI THROUGH THE AGES की UNIT 2 के बारे में। इससे पहले यूनिट 1 हम कवर कर चुके हैं, दो पार्ट में यूनिट 1 को कवर किया था। उसके लिए आपके लिए आपके लिए उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप उसको देख लेंगे। Video-3 है हमारा ये DELHI THROUGH THE AGES का। एक बार सिलेबस देख लेते हैं। देखिए फर्स्ट यूनिट हम कवर कर चुके हैं, परिकल्पनाओं एवं इतिहास के बीच दिल्ली का प्रारंभिक अतीत। और आज हम पढ़ने वाले हैं UNIT 2, बस्तियों से शहरीकरण तक दिल्ली के विभिन्न शहरों की जानकारी। आपके सामने मेरा insta आईडी है, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो और अपनी क्वेरी या भी क्वेश्चन आपके कोई है तो आप मेरे को मेरे से पूछ सकते हो। यूज़र नेम आपके सामने है मेरा, नीरज स्नातक के नाम से। और इसके बाद आपके लिए बनाया है एकलव्य स्नातक 1 के नाम से नाम से टेलीग्राम पे एक ग्रुप बनाया हुआ है, इसको जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे आपको related to subject PDF available हो जाएगी, तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक। देखिए सबसे पहले बात करेंगे नगरों की भूमिका। तो दिल्ली कई शहरों का एकीकृत रूप है, अर्थात दिल्ली जो था वो कई शहरों से मिलकर बना, कई शहरों की नगरीय व्यवस्था थी, एक सिंगल व्यवस्था नहीं थी, कई शहरों से मिलकर बनी गई व्यवस्था थी जो भिन्न भिन्न कालों में यानी विभिन्न काल के दौरान ये नगर जो थे निर्मित किए गए थे। जिसको सर्वप्रथम किसने पहचाना? चौथी शताब्दी में एक पर्यटक आए थे दिल्ली घूमने के लिए, अरब पर्यटक थे वो, शहाबुद्दीन अल अमरी। इन्होंने इसको पहचाना और इन्होंने बताया कि दिल्ली जो है वो विभिन्न नगरों से मिलकर बनी हुई एक ऐसी व्यवस्था है जो अपने आप में विशेष कहलाती है। इन्होंने बताया कि यहाँ जो प्रत्येक शहर है वो अपने आप में एक विशेष रहा है, एक विशेषता रखने वाला शहर रहा है और दिल्ली ने उन सभी को अपना नाम दिया है, यानी इन सभी शहरों को दिल्ली ने अपना नाम दिया है। इनके अनुसार इनका कहना ये था कि दिल्ली जो थी वो उस समय के विभिन्न नगरों से और विभिन्न समय पे बनाए हुए नगरों की एक ऐसी व्यवस्था थी व्यवस्था थी जो अपने आप में भिन्न थी। इन्होंने बताया कि दिल्ली की लंबाई और चौड़ाई काफ़ी विस्तृत थी, काफ़ी लंबी चौड़ी दिल्ली फैली हुई थी और इन्होंने कहा कि यह 40 मील में फैली हुई थी। 40 मील मैं आपको बता दूं, एक मील आई थिंक 1.60 किलोमीटर होता है लगभग, अगर हम मोटा मोटा लेके चले तो 1.5 किलोमीटर के आसपास होता है एक मील के अंदर। तो इन्होंने बताया कि 40 मील उस समय मील के अंदर मापा जाता था, तो इन्होंने बताया कि 40 मील के अंदर दिल्ली जो है वो फैली हुई है। उसके बाद बात करते हैं हम मध्यकालीन दिल्ली के प्राचीनतम नगर। देखिए आपको पता होगा कि जो दिल्ली सल्तनत काल था वो 1206 से स्टार्ट हुआ। उससे पहले 1192 में क्या हुआ था, राजा पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने हरा दिया था और दिल्ली पर अपना कब्जा कर लिया था और 1206 में दिल्ली सल्तनत की नींव रख दी थी। और 1206 में क्या हुआ था? 1206 के बाद इस मोहम्मद गोरी ने क्या किया, अपने गुलाम को, कुतुबुद्दीन ऐबक इसका गुलाम था, इसको दिल्ली पर राज करने के लिए इसने भेज दिया, इसके हवाले इसने दिल्ली कर दी थी। तो उस काल के दौरान जो भी, उसे कहते हैं मध्यकाल। मध्यकाल के दौरान कहा जाता है कि सर्वाधिक निर्माण कार्य दिल्ली के अंदर हुए। उन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे इस यूनिट के अंदर। तो देखिए, कहते हैं कि दिल्ली का प्राचीनतम नगर जो था वो राय पिथौरा का किला था, जिसके अवशेष जो है आज भी मौजूद है। राय पिथौरा किला मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि मैं मालवीय नगर मेट्रो स्टेशन से थोड़ा सा पीछे जाओगे तो आपको राय पिथौरा किला देख आ, मिलेगा देखने के लिए, जहाँ पर आज भी वो जो राय पिथौरा किला है वहाँ पे एक लाइब्रेरी चलती है, ठीक है, और उसके ऊपर स्टैचू बना हुआ है पृथ्वीराज चौहान का। पृथ्वीराज चौहान का स्टैचू उस पर बना हुआ है। तो पृथ्वीराज चौहान कौन थे? वो पौत्र थे किसके, यानी पोते थे वो विग्रहराज चौहान के पोते थे, जिनके द्वारा राय पिथौरा के किले का निर्माण कराया गया था। उससे पहले दिल्ली जो थी वो तोमर वंश के अधीन थी। तोमर वंश के राजा ने लाल कोट बनवाया था, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। और लाल कोट का प्रसार प्रस्तार जो प्रसार कराया किसने, पृथ्वीराज चौहान ने लाल कोट में वृद्धि करवाई। उन्होंने क्या करवाई, वृद्धि। उनके द्वारा जो है लाल कोट के आसपास और कुछ निर्मित करवाया गया। जो उनका फेमस जो था वो था राय पिथौरा का किला, जो उनके द्वारा बनाया गया था। वो इसके नाम से विख्यात भी हुए, यानी पृथ्वीराज चौहान को राय पिथौरा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, देखो तुर्क शासन आ गया था। इनके बाद राय पिथौरा का किला पृथ्वीराज चौहान ने बना दिया। उसके बाद क्या हुआ, 1206 में दिल्ली सल्तनत आ गई और कुतुबुद्दीन ऐबक आ गया, यानी वो तुर्क से आए थे तो तुर्की शासन यहाँ पर आ गया, तुर्की आ गए। तुर्कियों के द्वारा क्या गया, क्या किया गया, उन्होंने काफ़ी कुछ निर्माण करवाया यहाँ पर, इसके इर्द गिर्द राय पिथौरा के आसपास बहुत कुछ निर्माण कराया। उनके द्वारा क्या कराया गया, राय पिथौरा के अंदर तेरह मुख्य द्वार बना दिए गए, ठीक है, जिनमें से एक मुख्य द्वार आज भी फेमस रहा है, जिसको कहते हैं बदायूं का दरवाज़ा। बदायूं का दरवाज़ा इसके नाम से फेमस रहा है। इस दौरान कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश, इल्तुतमिश कौन था, कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद था। और कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था, मैंने आपको बताया, ये मोहम्मद गोरी का गुलाम था, जिसने इसको दिल्ली पर राज करने के लिए भेजा था, और इसका दामाद था इल्तुतमिश। तो इन दोनों ने अपने अपने काल में दिल्ली में, जिसे कहते हैं कुतुब दिल्ली में, कुतुब दिल्ली में अपने अपने काल में निर्माण कार्य करवाए, मस्जिद बनवाई, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो कुतुब मीनार की नींव रखी थी, ये उसको चालू कराया, उसका निर्माण कार्य इल्तुतमिश ने इसको कंप्लीट कराया था। इसी दौरान इल्तुतमिश ने यहाँ पर कुतुब मस्जिद बनवाई थी। और भी काफ़ी ऐसे कार्य किए थे जो वहाँ उस समय के समाज के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट थे, महत्वपूर्ण थे। तो इसके बाद क्या होता है, देखो seeri, इसके बाद आता है seeri. seeri को कहा जाता है कि ये जो था मुस्लिम शासक द्वारा बसाया गया पहला शहर था। अलाउद्दीन खिलजी का राज आ गया था। इल्तुतमिश के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली पर अपना राज किया और उन्होंने 1303 में seeri का निर्माण करवाया। seeri अपने आप में एक महत्वपूर्ण जगह था। किस लिए था? देखिए उस समय पश्चिमी एशिया के अंदर मंगोलों की ताकत काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी और मंगोलों का, का डर बढ़ गया था दिल्ली पर आक्रमण का, यानी मंगोलों ने अपना मन बना लिया था दिल्ली पर आक्रमण करने का। और अलाउद्दीन खिलजी उस टाइम दिल्ली का सुल्तान था, तो मंगोलों से बचाने के लिए, मंगोलों के आक्रमण से बचने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने seeri का निर्माण करवाया था। उस समय seeri क्या था, एक बंजर समतल मैदान था, ठीक है, जहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी सेना को तैनात किया था एक तंबू लगाकर। तो इसके उपलक्ष्य में उन्होंने seeri का निर्माण करवाया। seeri का कहा जाता है कि इसके सात दरवाजे थे, जिसमें से एक दरवाज़ा आज भी देखा जा सकता है, जो इसके दक्षिण पूर्व में स्थित है, वो आज भी आप देख सकते हो। seeri अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा निर्मित करवाया गया एक ऐसा शहर था जो अपने आप में महत्वता रखने वाला था। इसके बाद क्या हुआ, अलाउद्दीन खिलजी का राज खत्म हुआ, तुगलक वंश चालू हुआ। अब उस समय क्या हुआ, seeri की जनसंख्या में बढ़ोतरी हो गई, यानी seeri में जो लोग थे वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगे, जनसंख्या बढ़ने लगी। तो जनसंख्या बढ़ना एक प्रमुख कारण थी tuglakabad का निर्माण कराने का। सुल्तान गयासुद्दीन तुगलक ने 1321 से 23 ईस्वी के दौरान कहते हैं कि मध्य काल में tuglakabad नामक नगर बना नगर बनाया और इसको प्रेरित किसने किया, जनसंख्या ने। जनसंख्या बढ़ोतरी के दौरान इसको बनाया गया। यह दिल्ली के लगभग दक्षिण के नौ, नौ मील पर स्थित था, यानी ये दिल्ली के दक्षिण में स्थित था नौ मील की दूरी पर, और इसका विस्मयकारी आकार एक रूपता और विराट दृढ़ता से इससे प्रभावशाली प्रतिष्ठा प्रदान करता था। यानी ये बहुत बड़ा था आकार में और इसमें इतना विराट इसका स्वरूप था कि ये इसको दृढ़ताशाली प्रभाव प्रदान करता था। दुर्भाग्यवश आज यह किला इतना जीर्ण शीर्ण हो चुका है, अगर आज आप जाके इसको देखोगे इस किले को, तो आप इसको कुछ भी नहीं समझ पाओगे, कुछ अंदाज़ा नहीं लगा पाओगे कि ये एक टाइम में इतना विराट और विस्मयकारी था। मैं आपको बता दूं, ये है ओखला के पास, ठीक है, ओखला के पास है ये। अगर आप कभी जाओ देखने तो देख सकते हो जाके इसको। और आज ये बिल्कुल ही जीर्ण शीर्ण हो चुका है, मतलब इसमें सिर्फ एक बड़ा सा आपको एक गेट सा दिखेगा, दरवाज़ा सा, जो पुराने समय का बनाया हुआ है, यही, और ज़्यादा कुछ खास आपको दिखा दिखेगा नहीं, टूटा फूटा मिलेगा, काफ़ी क्षीण अवस्था में हो चुका है ये। tuglakabad की नगर योजना का अनुमान करना कर पाना भी आज के टाइम में एक दुष्कर कार्य है। ये इतना ख़त्म हो चुका है कि आप इसकी इसका अनुमान भी नहीं लगा सकते अब। लेकिन एक टाइम में ये इतना बड़ा था, इसका आकार इतना बड़ा था, ये इतना विराट था कि इसका प्रभाव, इसकी प्रतिष्ठा बहुत ज़्यादा थी उस समय में।
उसके बाद देखो jahapanah, jahapanah मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक आए, गयासुद्दीन तुगलक के बेटे थे ये मोहम्मद बिन तुगलक, और इनका कार्य का इन्होंने 1325 से 26 में tuglakabad के पास आदिलाबाद का निर्माण करवाया था। इनके पिता ने tuglakabad का निर्माण करवाया था, पर परंतु वो tuglakabad में निवास नहीं कर पाए, उनकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक आए जो इनके बेटे थे, उन्होंने आदिलाबाद का निर्माण करवाया, ठीक है। और tuglakabad और आदिलाबाद इन दोनों को एक सेतु मार्ग से जोड़ने का इन्होंने प्रयास किया। उसने कुतुब दिल्ली seeri के मध्य संपूर्ण क्षेत्र को एक घेरे में लेने की चार दीवारी की योजना बनाई थी। देखिए उसने एक योजना बनाई थी जिससे seeri और tuglakabad, आदिलाबाद, ठीक है, ये संपूर्ण क्षेत्र एक चार दीवारी के घेरे में आ जाए। उन्होंने ये एक योजना बनाई थी जिसे हम कहते हैं jahapanah, जिसे उन्होंने jahapanah का नाम दिया। उसने पुरानी दिल्ली seeri, पुरानी दिल्ली seeri, jahapanah, tuglakabad को एक किले बंद के तहत लाने की योजना बनाई। उसका मानना यह था कि इन सभी जितने भी पुराने नगर रहे उनको एक किले के अंदर कर देना चाहिए, उन्हें चार दीवारी के अंदर एक महत्वपूर्ण नगर बनाने की योजना उनके द्वारा बनाई गई थी। मोहम्मद बिन तुगलक का अभिप्राय ये था कि चार जो नगर ये पुराने नगर हैं इनको एक सीमा समान दवा दीवार के साथ जो है जोड़ दिया जाए। यानी इनकी सोच काफ़ी अलग थी कि इन्होंने सबको एक साथ जोड़ने का प्रयास किया था। उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हो जाने के बाद शासन जो है सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के पास चला गया। सुल्तान फिरोज शाह तुगलक कौन थे? ये इनके चचेरे भाई थे मोहम्मद बिन तुगलक के। पहले तो इन्होंने शासन को संभालने से मना कर दिया था, लेकिन फिर काफ़ी कुछ सोच समझ के बाद इन्होंने शासन को संभाला और इन्होंने तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में यमुना के किनारे अपनी राजधानी बनाई फिरोजाबाद। यमुना के किनारे इन्होंने फिरोजाबाद को स्थापित किया। फिरोजाबाद इतना बड़ा नगर था जो उत्तर दक्षिण में दो मील फैला हुआ था, ठीक है। यमुना के किनारे पर लगभग तेरह सौ पचास से सत्तर के बीच फिरोज शाह कोटला या किला कह सकते हैं उन्होंने, इनके द्वारा ये बनाया गया था। फिरोज शाह कोटला का किला जो था वो फिरोजा फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनाया गया था। फिरोज शाह फिरोजाबाद की सर्वाधिक उल्लेखनीय इमारतें, यानी जो उसकी द्वारा बनाई गई इमारतें थी, वो चौंसठ खंबा के नाम से विख्यात थी। वहाँ पर चित्रात्मक मस्जिद थी एक, ठीक है, चित्रात्मक मस्जिद थी और कला मस्जिद, ये दो चीज़ें फिरोजाबाद के उस भाग में स्थित थी जो वर्तमान शाहजहानाबाद से घुल मिल गया था उस समय। तो ये सब कुछ फेमस चीज़ें थी फिरोजाबाद की। इसके बाद आता है shershaah ka nagar। शेर शाह का जो नगर है वो आता है इसके बाद। देखिए इनका जब काल ख़त्म हो जाता है तो फिर आते हैं मुग़ल। 1500 में मैंने आपको बताया था, 1526 में इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी को बाबर ने हरा दिया था और बाबर सर्वप्रथम बाबर ने मुग़ल साम्राज्य की नींव रखी थी, ठीक है। उसके बाद humayu आए, humayu के बाद शेरशाह सूरी। इस दौरान humayu के बाद शेरशाह सूरी ने पंद्रह सौ उनतालीस से 1545 तक अल्पकाल में, छोटे से काल में इन्होंने humayu द्वारा स्थापित deen panah नगर, deen panah जो नगर था वो humayu द्वारा बनाया गया था, और फिरोजाबाद के बीच अपने नगर का निर्माण करवाया। यानी फिरोजाबाद और deen panah के बीच में इन्होंने अपने नगर का निर्माण करवाया, जिसे shershaah ka nagar कहा गया, ठीक है। ये जो था पत्थर के और गारे के नगर की भित्तियों से घिरा हुआ था, यानी पत्थर और गारे की भित्तियाँ इसकी बनाई गई थी, इस, इससे ये घिरा हुआ था। नगर का उत्तरी द्वार इसका सर्वाधिक प्रभावशाली ढांचा था। जो इसका उत्तरी द्वार था इसके नगर का, वो सबसे ज़्यादा प्रभाव रखने वाला ढांचा था, जिसे लाल दरवाजे के नाम से जाना जाता था। इसे लाल दरवाजे के नाम से वो मशहूर हुआ, विख्यात हुआ। यह नगर महत्वाकांक्षी योजना का प्रमाण था। शेरशाह सूरी जो था वो एक महत्वाकांक्षी राजा था और ये जो नगर था उसकी महत्वाकांक्षी योजना का प्रमाण देता था। उसके बाद देखिए purana kila, इंद्रप्रस्थ कहते हैं, जहाँ पे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि इंद्रप्रस्थ जो है पुराने किले के आसपास बसाया गया था, ठीक है। पुराने किले का जो निर्माण हुआ था, ठीक है, भविष्य में आगे चलकर जो उसका निर्माण कार्य हुआ वो humayu के द्वारा पूरा कराया गया था। humayu और शेरशाह, इन दोनों ने इसको humayu, पहले से humayu ने इसमें काम करवाया, उसके बाद शेरशाह के द्वारा इसे पूरा कराया गया। और जो किले के भीतर, पुराने किले के भीतर दो महत्वपूर्ण इमारतें हैं, मस्जिद है और शेर मंडल है, ये दो महत्वपूर्ण इमारतें हैं पुराने किले के अंदर। तो ये सब हमने देखा UNIT 2 के अंदर, जो मध्यकालीन दिल्ली के प्राचीनतम नगर थे। मध्यकालीन दिल्ली के प्राचीनतम नगर को हमने UNIT 2 के अंदर पढ़ा और यहाँ पर जो है हमारी UNIT 2 जो है ख़त्म हो जाती है। UNIT 2 इस वीडियो के अंदर हम पूरी कर चुके हैं, कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलेंगे नेक्स्ट यूनिट के यूनिट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को।